Hello everyone, welcome to all of you Unacademy Let's Crack UPSC CSE Hindi. देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे करंट अफेयर पर बेस्ड आप नोट्स बना सकते हो, कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिसे आप फॉलो कर सकते हो। क्योंकि देखो, मैक्सिमम सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों के सामने यही रहती है कि करंट अफेयर तो हम हर दिन पढ़ते हैं, काफ़ी सारे न्यूज़पेपर्स को कवर करते हैं, बहुत सारे टीचर्स की क्लासेस लेते हैं, बट जब जैसे ही प्रीलिम्स आपके सर पर होता है या फिर मेंस आपके सर पर होता है तो उसे किस तरीके से आपको रिवाइज करना है, नोट्स में किन चीज़ों को इंक्लूड करना है या नहीं करना है, उस पर आज हम बात करेंगे। इसीलिए आज हम एक लाइव हिंदू जो है हमारा द हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर किन किन पेजों से कौन कौन से पॉइंट्स हैं जिसे कवर करना है वो भी जानेंगे। क्योंकि देखो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है, कहने को तो कह दिया जाता है कि ये कर लो, वो कर लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, बट जो प्रैक्टिकल होता है वही सक्सेसफुल होता है। तो आज हम जानेंगे कि हिंदू और करंट अफेयर के न्यूज़ को कैसे कवर करें, नोट्स कैसे बनाएं और सबसे इंपॉर्टेंट बात, प्रीलिम्स और मेंस में सभी चीज़ों को याद रखने के लिए क्या टेक्निक अपनाई जाए। तो let's start guys. Friends, I am S K Sharma, I have six plus years teaching experience, appear 2 times UPSC interview, 4 times UPSC mains exam and also qualified state PSC exam. देखिए दोस्तों, प्रीलिम्स आपके बिल्कुल घर पर दस्तक दे चुका है, क्योंकि आज आपके 27 जो हमारा दिसंबर है वह निकल रहा है और 27 जून को आपका एग्ज़ाम है। तो देखिए, यहाँ पर आपके एग्ज़ाम बिल्कुल सर पर है, छः महीने ही बचे हैं। इसीलिए अनअकैडमी ने आपके बेहतरीन एजुकेटर्स की टीम के साथ में एक कंप्लीट टीम बनाई है जो कि छः महीने में आपके 100% सक्सेस को श्योर करेगी और चैंपियंस बैच यहाँ पर अवेलेबल है। तो 28 दिसंबर से आपके ये बैच चालू हो रहा है, यानी कि आ, आपके ये बैच जो है वो सक्सेसफुल होगा आपका, अगर आप सही तरीके से सभी उन चीज़ों को फॉलो कर लेते हो जो कि यहाँ पर आपके टॉप एजुकेटर्स अवेलेबल होंगे। 5 जनवरी से मेरा भी क्लासेस यहाँ पर इंडियन इकॉनमी की आ रही हैं, तो उन्हीं बैचेस के अंदर आपके श्योर शॉर्ट इंडियन इकॉनमी की बात भी हम करेंगे। और देखो, जो स्टूडेंट 2022 और 23 का एग्ज़ाम देने वाले हैं वो भी इसी इन्हीं बैचेस को ज्वाइन करें। चैंपियंस बैच अलग है, 2022 वाले बच्चों के लिए बैच अलग है, 23 वालों के लिए अलग है। तो एक कंप्लीट Strategy के साथ में चलिए, because अगर Strategy नहीं तो फाइनल सिलेक्शन भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अनअकैडमी पर आप दो तरीके के Subscription ले सकते हो, एक है आइकॉनिक Subscription और एक है प्लस Subscription. जैसे कि एक साल का प्लस Subscription अगर आप लेंगे और उसमें S S L I V E S S live referral code use करोगे तो एक साल का आपका Subscription हो जाएगा चवालीस हज़ार पाँच सौ पचास में।
दो साल का कोर्स आप चौंसठ हज़ार आठ सौ और तीन साल का कोर्स आप इक्यासी हज़ार में ले सकते हो। ध्यान रखिएगा, SSLIVE referral code को यूज़ करते ही आपको कंप्लीट एक्सपर्ट्स की गाइडलाइंस भी अवेलेबल हो जाएंगी, खासकर प्रीलिम्स ओरिएंटेड और मेंस ओरिएंटेड नोट्स भी अवेलेबल होंगे जो कि बहुत ही शॉर्ट और क्रिस्प होंगे और टू द पॉइंट होंगे। तो उसे आप SSLIVE referral code के साथ ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आइकॉनिक Subscription आप लेना चाहते हो, इसमें आपको एक्सपर्ट्स की गाइडलाइंस अवेलेबल होंगी, पर्सनल कोच अवेलेबल होगा, तो एक साल का आइकॉनिक Subscription आप बासठ हज़ार पाँच सौ पचास, दो साल का नाइन्टी सिक्स थाउजेंड और थ्री इयर्स का आप one lakh twenty six thousand nine hundred में सब्सक्राइब कर सकते हो। तो ये सभी चीज़ें आपके अवेलेबल हैं, पर ध्यान रखिएगा आइकॉनिक Subscription की जो फीस है वो बढ़ने वाली है, तो फीस बढ़ जाए उससे पहले आप इसे ज्वाइन कर लीजिए, because it it is very very useful for you and don't miss it. Otherwise आपको सेम कोर्सेज के एक्स्ट्रा चार्जेस देने होंगे। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके सभी हिंदी माध्यम के ऑप्शनल्स अवेलेबल हैं। You can join it by Unacademy and यहाँ पर आप भी SSLIVE referral code को फिर यूज़ करो तो एक साल का कोर्स आप चौबीस हज़ार सात सौ पचास, दो साल का छत्तीस हज़ार और तीन साल का पैंतालीस हज़ार में आप ऑप्शनल्स कर सकते हो। ये सब चीज़ें आप कर सकते हो। अगर आप एक कॉम्बो लेना चाहते हो जिसमें जीएस भी करो ऑप्शनल भी करो, तो SSLIVE referral code के साथ में फॉर सेवेंटी थाउजेंड में आप वो भी सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी जो मेरी फ्री क्लासेस हैं उसे आप डेली रात को दस बजे देख सकते हो, मंडे टू सैटरडे, और सभी ऑसम बैचेस का फ़ायदा उठा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बात करते आते हैं आते हैं कि करंट अफेयर्स के लिए हमें किन रिसोर्सेज को फॉलो करना चाहिए। जब आपके माइंड में ये क्लियर होगा कि हाँ ये ये रिसोर्सेज हम फॉलो कर सकते हैं, इन इन चीज़ों पर हम फोकस कर सकते हैं, फिर उसके बाद में हम बात करेंगे कि कैसे आपको नोट्स बनाने चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात आती है न्यूज़पेपर की। डेफिनेटली न्यूज़पेपर से अच्छा साथी कोई नहीं है। कई बच्चे कहेंगे अब कि सर हमें तो मैगजीन से काम हो जाएगा, पर बच्चों जो काम तुम्हारा न्यूज़पेपर करेगा ना वो कभी कोई मैगजीन, कभी किसी भी टीचर के नोट्स नहीं कर सकते हैं। क्योंकि देखो न्यूज़पेपर पढ़ने के बाद में जो मेंटल इवोल्यूशन होता है, अपना जो माइंड डेवलप होता है, वो कभी भी किसी के भी नोट्स पढ़कर नहीं हो सकता है। It is impossible. Simple सी बात है, जो तुम आप जो तुम डेली डेली बचपन से सीखते आए हो, अगर उसी को मैं तुम्हें कहूँ कि एक दिन में सीख जाओ तो क्या उसे सीख पाओगे? It is not at all possible. बिल्कुल वैसा ही है। तो मैगजीन पढ़कर करंट अफेयर्स कवर करना बिंज वॉच की तरह है कि एक दिन में सारे सीरियल के एपिसोड देख डाले, और न्यूज़पेपर पढ़ना डेली एक एक चीज़ को इंटरेस्ट लेके करने के जैसा है, जैसे कि बचपन से हम चीज़ों को सीखते गए और उसके हिसाब से हमारा माइंड इवॉल्व होता चला गया। अगर तुम एकदम से पूरे साल भर का काम या पूरे महीने भर का काम करना चाहोगे तो होने को तो हो जाएगा, पर जितनी जल्दी वो होगा उससे कहीं ज़्यादा जल्दी तुम उसे भूल जाओगे और मेंटल इवोल्यूशन नहीं हो पाएगा, थॉट डेवलप नहीं होंगे, और अगर थॉट डेवलप नहीं होता है तो मेंस में आंसर राइटिंग नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए न्यूज़पेपर को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। और न्यूज़पेपर की बात करें तो ऑब्वियसली हमारा द हिंदू सबसे पहले आएगा, हमारा द हिंदू सबसे पहले आएगा। दूसरा हमारे पास इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर है जिसे आप फॉलो कर सकते हो। तो देखो दोनों न्यूज़पेपर्स की बात की जाए तो दोनों न्यूज़पेपर्स के अंदर ही अगर आप मुझे ये कहोगे कि कौन सा एक न्यूज़पेपर करूं जिसको पढ़ लूं तो सब कुछ खत्म हो जाए, कभी किसी और चीज़ की ज़रूरत ना पड़े, तो कई लोग कहेंगे द हिंदू। बेटा आजकल जो पेपर आ रहा है ना, तुम चाहे द हिंदू करो, द इंडियन एक्सप्रेस करो या फिर कुछ तीसरी चीज़ करो, कंप्लीट चीज़ें कहीं से नहीं आ रही। द हिंदू के बाहर से भी बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं, रिसेंट के पेपर को आप देख सकते हो, तो बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग रिसोर्सेज से आ रही हैं। तो अब ना तो द हिंदू सफिशेंट है, ना ही इंडियन एक्सप्रेस सफिशेंट है। इसके साथ-साथ कुछ और चीज़ों ने जगह ले ली है, जैसे कि P I B, P R S legislative science monitor, आपके साइंस मॉनिटर, आपके इसके अलावा down to earth magazine, mains की बात करें तो योजना, कुरुक्षेत्र, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके मिल चुकी हैं। लाइव मिंट से भी क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो अब न्यूज़पेपर की बात करें तो अब इतनी सारी चीज़ों को कवर पाना, कर पाना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। तो अब सर आप कहोगे कि हमें तो मैगजीन ही पढ़नी पड़ेगी क्योंकि मैं तो इतना सारी चीज़ें नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक बात है, तो करो ना मैगजीन। मैंने ये कभी मना नहीं किया कि मैगजीन मत पढ़ो, बट मैंने ये कहा है कि कभी भी मैगजीन को प्राइमरी सोर्स मत मानो। मैगजीन तुम्हारी कोई टेक्स्ट बुक नहीं है, कोई UPSC ने तुम्हें रिकमेंड कर कर नहीं दी है, तो इसीलिए मैगजीन जो है it is a subsidiary reference source है, ये आपके रिविजनरी सोर्स है, बट मेन सोर्स न्यूज़पेपर होना चाहिए। और न्यूज़पेपर का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि सिर्फ कंटेंट बिल्ड कर लो, दस तरीके की स्कीम, दस तरीके के इश्यूज रट लो, माइंड का इवोल्यूशन होना, हर टॉपिक के ऊपर अपनी समझ को विकसित करना न्यूज़पेपर का मेन मुख्य मुद्दा होता है। न्यूज़पेपर मतलब नॉर्थ ईस्ट वेस्ट और साउथ की सभी चीज़ों के ज्ञान तुम्हें है और उस पर तुम्हारा एक विचार है, और उस वैचारिक समझ को ही परखते हुए प्रीलिम्स और मेंस को तुम पार करोगे कि एक सही भारतीय नागरिक की तरह तुम सोच भी पाते हो या नहीं सोच पाते। अगर सोच पाते हो तो UPSC ias बनने के लायक हो, अदरवाइज नहीं हो। तो इसीलिए अगर तुम न्यूज़पेपर को सिर्फ कंटेंट के लिए, मैगजीन की तरह रटने के लिए यूज़ कर रहे हो तो बेटा मेंस नहीं निकलने वाला, मेंस में तुम्हारे हाथ रुक जाएंगे, थॉट ही नहीं आएंगे।
तो इसीलिए न्यूज़पेपर पढ़ना ज़रूरी है। अब हिंदी मीडियम के बच्चे कहते हैं कि सर मैं द हिंदू तो पढ़ ही नहीं सकता, मैं कुछ और पढ़ नहीं सकता, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कर सकता। तो देखो कौन कह रहा है कि तुम पूरा द हिंदू पढ़ो, फिर हम किस दिन काम में आएंगे। तुम्हें सिर्फ और सिर्फ द हिंदू के दो पेज पढ़ने हैं। एक पेज है एडिटोरियल और दूसरा पेज है opposite to editorial, open ad. केवल ये दो पेज पढ़ो द हिंदू के या इंडियन एक्सप्रेस के, सिर्फ ये दो पेज पढ़ो और विकसित समझ को विकसित करने के लिए पढ़ो। इसको पढ़ने में आधे घंटे से ज़्यादा नहीं लगेगा। गूगल ट्रांसलेटर अवेलेबल है, ऑनलाइन ई पेपर ले लो, सीधे गूगल में ट्रांसलेट करो, थोड़ी बहुत अशुद्धियां होंगी उन्हें ठीक करो और समझ लो, बात खत्म। ये काम किया जा सकता है। नहीं तो हम तो बैठे ही हैं। हमारी जो क्लासेस हैं द हिंदू की वो बहुत जल्दी आपके चैनल पर आ रही हैं और दो जनवरी से मैं आपको द हिंदू यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ। सुनील सर आपके जैसे पढ़ा रहे हैं वो बिल्कुल वैसे ही आपको पढ़ाते रहेंगे, एडिटोरियल वाला पार्ट आपके वो करते रहेंगे, पर मैं भी अपना एक व्यू पॉइंट लेकर आ रहा हूँ। तो देखिए, जैसे कि आप सभी सुनील सर की क्लासेस तो लेते ही लेते हैं और बहुत अच्छा नॉलेज भी आपका बिल्डअप हो रहा है, क्योंकि सर रियली में बहुत ज़्यादा अच्छा पढ़ा रहे हैं आपको, तो वो एक अच्छी बात है। बट फिर भी देखो, कुछ वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, कुछ लॉजिकल चीज़ें हैं जिसे मैं आपको सिर्फ एक नया एंगल देना चाहता हूं ताकि आप मुख्य परीक्षा में और बेहतर कर सकें। जैसे जैसे कि सुनील सर आपके सिलेक्शन के लिए तो पूरे लगे हुए हैं ही, पर हमारी बदौलत भी सर के सानिध्य में अगर दो पाँच नंबर आपके और आ जाएं तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसीलिए अब आपके दो जनवरी से मेरा द हिंदू का सेशन आपके इसी चैनल पर आएगा। तो वहां पर आपके कौन-कौन से साइंटिफिक अप्रोच के साथ में हम न्यूज़ को पढ़ सकते हैं, तो वो साइंटिफिक अप्रोच मैं यहाँ पर आपको दूंगा। क्योंकि देखो, अगर मैं ये कहूँ कि आप अपना माइंड डेवलप करो और चीज़ों को तरीके से सीखो तो बहुत टाइम लग जाएगा, और उसके अंदर हो सकता है कि कई बच्चों के पास उतना टाइम भी ना हो, क्योंकि किसी का लास्ट अटैम्प्ट हो सकता है, किसी का सेकंड लास्ट अटैम्प्ट हो सकता है, तो वो सारी प्रॉब्लम है। तो हम ऐसे बिल्डिंग ब्लॉक बनाते हुए चलेंगे जिसमें आप आसानी से एक ही बार में सारी चीज़ों को कर लो और मैकेनिकल रटने की बजाय कॉन्सेप्ट भी कब बिल्ड हो जाएगा पता नहीं चलेगा आपको। तो उस अप्रोच को हम यहाँ पर अपनाएंगे जिसे हम साइंटिफिक और एनालिटिकल अप्रोच के नाम से जानते हैं। वो कैसे होगा वो आपको दो जनवरी से जब मेरी डेली द हिंदू के सेशन आया करेंगे तो आप उसमें समझ जाओगे, ठीक है।
और देखिए फिर बात आती है मैगजीन्स की। तो देखो बच्चों, जो मैगजीन्स हैं, मैगजीन्स जो हैं वो सिर्फ रिवीजन के लिए होते हैं कि जो आपने केवल महीने भर में जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उसको एक बार रिकॉल कर लो ताकि लंबे टाइम तक याद रहें। पर तुम लोग क्या करते हो, सीधे मैगजीन को ही प्राइमरी सोर्स बना लेते हो, डेली न्यूज़पेपर पढ़ते नहीं हो, तो ऐसा लगता है कि डेली न्यूज़पेपर नहीं पढ़ेंगे, मैगजीन पढ़ लेंगे तो काम हो जाएगा, पर कभी भी ऐसा हो नहीं पाता है और फाइनली फेलियर मिलते हैं और हमेशा सोचते रहते हो कि मैं क्यों फेल हो गया, मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, तो वही एक रीज़न हो जाता है ना। फिर दूसरा हमारा रिसोर्स होगा नोट्स बनाने का गवर्नमेंट की वेबसाइट, खासकर तीन चार वेबसाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, आपके शिक्षा मंत्रालय या फिर ministry of human resource development, आपके हमारा जो cabinet committee of economic affairs वाला पार्ट है यानी कि फाइनेंस मिनिस्ट्री, और आपके मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज। तो ऐसी कुछ मिनिस्ट्रीज हैं जिनके ईयर एंड रिव्यूज आते हैं, कुछ स्कीम्स आती रहती है, तो थोड़ा हर दो महीने तीन महीने के बाद में इन्हें भी देखना ज़रूरी होता है, उसे भी हम हमारे नोट्स में डालेंगे। फिर कुछ रेफरेंस साइट्स होती हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स के लिए विकास पीडिया है, अर्थपीडिया है, उनको रेफर कर सकते हो। कुछ आपके वेबसाइट्स हैं जैसे पीआरएस लेजिस्लेटिव है, और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, उन्हें देख सकते हो। तो इन सब चीज़ों से हमें कंप्लीट चीज़ें बनानी पड़ती हैं। ये नहीं कि तुम केवल एक न्यूज़पेपर की चार लाइनें लिख लोगे और टॉपिक ख़त्म हो गया। अगर ऐसा करोगे तो उन चार लाइनों को लिखने का भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हर चीज़ का सिर से लेकर पैर तक सारी चीज़ें जहाँ होती हैं वही कॉन्सेप्ट समझ में आता है। मैक्सिमम बच्चों की जो मेहनत है करंट अफेयर के नोट्स बनाने की इसलिए वेस्ट हो जाती है क्योंकि कभी भी वो किसी इशू को कंप्लीट नहीं करते। दो लाइन यहाँ लिखते हैं, दो लाइन कहीं और लिखते हैं, दो लाइन कहीं और से आती हैं, कुछ नया नहीं पता होता, पीछे का नहीं पता होता, तो पूरा आपका गुड़ गोबर हो जाता है। तो फिर इसीलिए आपको क्या करना है, एक सीक्वेंस में कंप्लीट करते हो चलो, थोड़ा भी करोगे कंप्लीट करोगे सेलेक्ट हो जाओगे, ज़्यादा करोगे और अधूरा अधूरा छोड़ोगे सब कुछ तो सेलेक्ट नहीं होगे। तो इसीलिए आपको कम करो, कंप्लीट करो, that will be the fine strategy. तो इन्हीं चीज़ों को हम देखेंगे। और फिर कुछ स्टैंडर्ड बुक्स को, फिर कुछ स्टैंडर्ड बुक्स को भी आप यहाँ पर रेफर कर सकते हो, क्योंकि कुछ स्टैंडर्ड बुक्स में आपके वो पुराने कॉन्सेप्ट्स होंगे जो कि आपने पढ़े होंगे। दो फायदे होंगे यहाँ पर स्टैंडर्ड बुक्स को रेफर करने के, कि एक तो जहाँ से जो चीज़ आपने पढ़ी है वो भी साथ के साथ में रिवाइज होगी और साथ ही साथ में आपके नोट्स भी अच्छे होते जाएंगे। तो ये दोनों ही चीज़ें होंगी। तो इन सभी चीज़ों को तरीके से सिलसिलेवार फॉलो करना होता है, ये नहीं होता कि कहीं से कुछ भी चालू हो गया हो। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
अब बात करते हैं कि आपके करंट अफेयर्स को कवर कैसे करें। पहली बात तो रिसोर्सेज लिमिट कर दो। क्या करना है, अगर तुम्हें द हिंदू फॉलो करना है द हिंदू फॉलो करो, इंडियन एक्सप्रेस फॉलो करना है इंडियन एक्सप्रेस फॉलो करो, एक न्यूज़पेपर बस, एक न्यूज़पेपर एक मैगजीन, दैट्स इट। आपके क्या करना है, आपको जैसे कि मान लो कि द हिंदू हमें फॉलो करना है, ठीक है, या फिर आपका इंडियन एक्सप्रेस भी हो सकता है, या फिर कोई भी आपके मैगजीन हो सकती है जो भी आपको पसंद हो, तो वो चीज़ें, ये दो चीज़ें फॉलो करनी। इसके अलावा तीसरी चीज़ को उठाकर भी नहीं देखना है। बच्चे क्या करते हैं, हर महीने में कोई दूसरी दूसरी तीसरी तीसरी चीज़ लेते रहते हैं और फाइनली कुछ भी कवर नहीं कर पाते, तो वो प्रॉब्लम है। तो केवल दो चीज़ें, एक न्यूज़पेपर एक मैगजीन, दैट्स इट। बाकी मुझे कुछ ध्यान नहीं देना। मैगजीन ऐसी लो जिसमें बाकी चीज़ें कवर हो जाए, जैसे पीआईबी भी हो जाए, डिप्लोमेट भी हो जाए, डाउन टू अर्थ भी हो जाए, सब कुछ एक जगह जो दे रहा है उसको फॉलो करो, ठीक है। बाकी मेरी यूट्यूब सेशन तो होंगे ही होंगे, मेरे यूट्यूब सेशंस ले लीजिएगा। बाकी जो मेरे प्लस के बच्चे हैं वो प्लस कोर्सेज की क्लासेस को भी देख सकते हैं, उसमें भी सब कुछ हो जाएगा। टाइम अपना फिक्स करो। कई लोग क्या करते हैं कि दो दो तीन तीन घंटे न्यूज़पेपर को देते हैं, दस दिन देंगे, ग्यारहवें दिन भूल जाएंगे, वो मत करो। टाइम फिक्स कर लो कि मुझे एक घंटा न्यूज़पेपर को देना है या फिर डेढ़ घंटा न्यूज़पेपर को देना है, बस, इससे ज़्यादा नहीं। अब इसमें डेली जितना हो जाए वो हो जाए। तो सीधी सी बात है, पहले न्यूज़पेपर में वो चीज़ पढ़ो जो कि बहुत काम की है। सीधे एडिटोरियल ओपन एड, सीधे इकॉनमी वाला पेज, सीधे इंटरनेशनल रिलेशंस वाला पेज, जो काम का है वो पहले पढ़ो ना, ताकि बाद में अगर तुम्हें बोरियत भी हो या फिर जो चीज़ें तुम्हारे टाइम ख़त्म होने की वजह से नहीं हो पाए तो वो चीज़ें हो जो कि वेस्ट हैं, जो कि बहुत कम वैल्यू वाली हैं। तो इसीलिए सीधे मेन पेज पढ़ो और फिर सीधे आप ओपन एड एडिटोरियल पर पहुंचो, फिर सीधे इकॉनमी, फिर सीधे इंडियन इंटरनेशनल रिलेशंस, और फिर उसके बाद में टाइम बचे तो बाकी पन्नों को खगाल लो, नहीं बचता तो छोड़ दो। तो इस तरीके से चीज़ों को कर सकते हो। केवल मुद्दों पर फोकस करो, चटकारी भरी खबरें हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। और हो सके तो ऑनलाइन नोट्स बना लो। कि ऑनलाइन नोट्स को क्या करना है, ऑनलाइन नोट्स को बार बार रिवाइज करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो ये चीज़ें हो सकती हैं। हमारे ऑनलाइन नोट्स को तुम बार बार एग्जीक्यूट थोड़ा सा आसानी से कर सकते हो, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये चीज़ें हमारे यहाँ पर की जा सकती है। अब मैं देखो थोड़ा सा आपको यहाँ पर हमारे कहाँ गया, वन मिनट, अरे भाई चल जा यार, न्यूज़पेपर मैं आपको लेके दिखा ही देता हूँ एक बार। हम्म।
वन मिनट गाइज। हाँ गाइज, चलिए नाउ एवरीथिंग इज फाइन। तो चलिए हम आज के न्यूज़पेपर की कुछ एनालिसिस करते हैं और फिर देखते हैं कि किस तरीके से आपको नोट्स बनाने हैं और किन किन चीज़ों पर आपको फोकस करना है। तो देखिए, जैसे कि ये द हिंदू न्यूज़पेपर है हमारा और ये हमारा फ्रंट पेज है। तो देखिए, जब आपके फ्रंट पेज पर आपके न्यूज़ आई है कि farmer farmer unions refute PM charge of changing, ठीक है। तो यहाँ पर जब इस इस रिपोर्ट की बात आती है तो यहाँ पर देखो सिंपल सी बात हमारे सामने आपको ये समझ में आ जानी चाहिए कि ये जो न्यूज़ है वो आपके एक तरीके से कि क्या चीज़ें हो रही हैं क्या नहीं हो रही हैं, उन सब चीज़ों से संबंधित है कि कौन-कौन से किस तरीके से किसानों को मनाने की हमने कोशिश की और फिर भी कुछ लोग नहीं मान रहे हैं। एमएसपी की बात फाइनल कर दी गई, अठारह हज़ार करोड़ का जो पैकेज है वो दिया गया, परंतु फिर भी इस आपके कोई भी फाइनल कल्मिनेशन नहीं निकला है। तो हमें सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि क्या इशू था, कि एमएसपी का क्या मुद्दा था, आपके व्यापार मंडियों का क्या मुद्दा था, जो कि ऑलरेडी बिल में काफ़ी बार डिस्कस हो चुका है। तो यहाँ पर आपके यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसे तुम नोट कर कर रखोगे और वो तुम्हारे प्री में या मेंस में काम में आएगी, तो इसको तुम छोड़ सकते हो, ठीक है। तो पहली बात तो जो फ्रंट पेज होता है उसमें कभी भी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं किया जाता, उसे फटाफट स्किप किया जाता है केवल हाईलाइट्स को देखकर। तो यहाँ पर हाईलाइट्स आपको मिल गई हैं और बाकी अंदर कोई एडिटोरियल होगा तो वहाँ डिस्कस कर लेंगे। फिर दूसरी तरफ ये न्यूज़ किसी काम की नहीं है, यहाँ पर बिल्कुल इसे छोड़ो। यहाँ पर इस वाली न्यूज़ की बात करें, no large scale Bangladeshi ingress says BSF, तो यहाँ पर भी बीएसएफ की एक इंस्टेंटेनियस न्यूज़ है। देखो, कोई भी ऐसी न्यूज़ जो कि लंबे टाइम तक आपके ऊपर या फिर देश के ऊपर प्रभाव नहीं डालती है वो हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होती है। जो आपके नीति एज ए नीति निर्माता, आपके जब हमें नीतियों को लागू करना होगा तो जो भी न्यूज़ आपके देश पर लंबे टाइम के लिए इफेक्ट डालती है वही आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। हर कोई एरी गैरी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं होगी। तो ये भी यहाँ पर आपके छोड़ सकते हो। यहाँ पर रजनीकांत से भी हमें मतलब नहीं है। और आपके 20 साल की स्टूडेंट अगर 21 साल की स्टूडेंट मेयर भी बन गई है तो इससे भी हमें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। फिर देखो, पहला पेज खत्म करते ही, क्योंकि देखो तुम्हारे पास टाइम लिमिटेड होना चाहिए कि मुझे एक डेढ़ घंटे ही न्यूज़पेपर को देना है, बाकी नहीं देना, तो सीधे आपके फ्रंट पेपर को छोड़कर सीधे आप जाओगे एडिटोरियल पर।
ठीक है, एडिटोरियल पर सीधे सीधे आ जाओ क्योंकि तुम्हें ज़्यादा अच्छा टाइम जो है वो एडिटोरियल और ओपन एड के साथ निकालना है। फिर बाद में हम बाकी न्यूज़पेपर में बाकी पेजों की भी बात कर लेंगे। तो हम आते हैं एडिटोरियल। देखते ही शानदार आर्टिकल हमें मिला, आर्टिकल 356 और एक्टिविस्ट जुडिशरी। क्योंकि देखो जो एक्टिविस्ट जुडिशरी है, जैसे कि सिंपल सी बात है, इस आर्टिकल का नाम पढ़ते ही आपके मन में आया होगा कि एक्टिविस्ट जुडिशरी क्या है और किस तरीके से यह हमें प्रभावित करेगी। ठीक है, एक सिंपल सा कॉमन मैन जैसे ही इस आर्टिकल को पढ़ेगा उसके मन में आना चाहिए। तो चलो पहले ये देखो कि एक्टिविस्ट जुडिशरी क्या है, कहीं जुडिशियल एक्टिविज्म से इसका कोई संबंध तो नहीं है, और अनुच्छेद 356 आपकी किस तरीके से इसे प्रभावित करता है। तो फिर एपी शाह कोर्ट के यहाँ पर उन उन चीज़ों पर बात करो जहां पर जुडिशियल एक्टिविज्म हुआ है। ठीक है, और फिर यहाँ पर आपको जब पढ़ोगे तो समझ में आएगा नहीं भाई जुडिशियल एक्टिविज्म अलग है, एक्टिविस्ट जुडिशरी अलग है, दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो यहाँ पर बातें आ गई, तो फिर अंतर की बात कर लो। तो देखो जैसे ही जुडिशियल एक्टिविज्म, न्यायिक सक्रियता अलग है और सक्रिय न्यायाधिकारी वो एक एक्टिविस्ट जुडिशरी वो एक अलग ही हो जाती है। तो दोनों में क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या एक्टिविस्ट जुडिशरी सही है गलत है, इन चीज़ों को आपको क्लियर करना होगा। और बच्चे क्या करते हैं, सीधे करंट अफेयर के नोट्स बनाते हैं और रंगारंग कार्यक्रम चलता है, हर चीज़ को अंडरलाइन करते हैं। But as a common man आपको समझने आना चाहिए कि एक्टिविस्ट जुडिशरी और जुडिशियल एक्टिविज्म में क्या अंतर है। एक दो एग्जाम्पल ले लो जुडिशियल एक्टिविज्म के, एक्टिविस्ट जुडिशरी के, दोनों में अंतर क्लियर कर दो और फिर एक रिजल्ट पर पहुंच जाओ, बस बात खत्म। और अगर इतनी चीज़ें तुमने ढंग से लिख ली तो तुम्हारे यहाँ पर सीधे सीधे तुम्हें आराम से हद मार के 10 लाइनों में 12 लाइनों में तुम्हारा पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा और फालतू की कोई चीज़ नहीं लिखनी पड़ेगी। पर मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं कि यहाँ पर आपके मुद्दे को समझेंगे नहीं, मुद्दे का मतलब नहीं समझेंगे और एक एक लाइन को copy paste copy paste copy paste, तो वो नहीं होना चाहिए। बहुत शानदार आर्टिकल है आर्टिकल 356 एंड एन एक्टिविस्ट जुडिशरी। तो किस तरीके से 356 और एक्टिविस्ट जुडिशरी जुड़े हुए हैं, जुडिशियल एक्टिविज्म से क्या अंतर है, हमारे संविधान पर और हम पर क्या प्रभाव हो रहा है, इन सब चीज़ों को देखो। ज़्यादा 15 लाइन 20 लाइन में आपके काम हो जाएगा। ये नहीं कि पूरे दो दो पेज भर दिए और फिर भी मुद्दे की बात तो की नहीं, फालतू की चीज़ें कर ली। तो इसीलिए पहले हर आर्टिकल में से मुद्दे की बात पकड़ो और बिल्कुल एक लेमैन की तरह आपको जानना होगा कि क्या है एक्टिविस्ट जुडिशरी, तभी चीज़ें क्लियर होंगी, अदरवाइज नहीं होंगी। फिर दूसरे यहाँ पर रिचार्जिंग डीटीएच। अब देखो यहाँ पर बात आ रही है डीटीएच को रिचार्ज करने की। तो बेटा डीटीएच को रिचार्ज करने से माना तुम पर प्रभाव पड़ता है, क्या होगा, बिल कम ज़्यादा हो जाएंगे, डीटीएच को रिचार्ज करने के तरीके में कुछ अलग बात हो जाएगी। पर ऐसा तो है नहीं ना कि एक ias बनने के बाद में तुम डीटीएच के रिचार्ज पर ही देखते रहोगे। जनता का विकास तो तुम डीटीएच के रिचार्ज से नहीं कर रहे हो, तो ये न्यूज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। This is bullshit.
ठीक है, इस न्यूज़ को तुम छोड़ सकते हो, डीटीएच रिचार्ज को, ठीक है। फिर भी पढ़ने का मन है तो दो चार लाइनें काम की निकलेंगी, बाकी नहीं निकलेंगी कि हंड्रेड परसेंट एफ डी आई आ गई है, ये हो गया है, वो हो गया है, वो लिख लो। पर ये चीज़ तुम्हें कभी लंबे टाइम तक हेल्प नहीं करेगी, क्योंकि इट इज़ ए इंस्टेंटेनियस। दस दिन बाद भूल जाएंगे कि क्या हुआ था डीटीएच में, कोई याद नहीं रखने वाला, तो एग्जाम में भी नहीं पूछने वाला, इसे तुम छोड़ सकते हो। फिर यहाँ पर आपके एक आर्टिकल है लिमिट्स ऑफ सॉवरेनिटी, यहाँ पर ब्रेग्जिट को लेकर बात की गई है कि संप्रभुता और ब्लैक ब्रेग्जिट के अंदर से क्या संबंध है, भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, विश्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इस आर्टिकल को करो नोट, इसमें अपने कीवर्ड्स को अंडरलाइन करो और फिर उसको नोट्स करो। तो यहाँ पर ब्रेग्जिट के बारे में तो सभी को पता ही है कि ब्रिटेन कैसे अलग हुआ था। अब उसके प्रभावों की बात करनी है, क्योंकि देखो जो चीज़ हो चुकी है ना उसकी प्रक्रिया में किसी को कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होगा, बस अब उसके प्रभाव हम देखेंगे। तो सीधे प्रभावों पर फोकस करो, और खासकर प्रभाव भी ऐसे जो या तो एशिया पर डाल रहे हो प्रभाव या फिर इंडिया पर डाल रहे हो, बस फालतू के इधर उधर और देशों से हमें मतलब नहीं है, ठीक है। तो केवल वही अपने नोट्स में डालो। फिर हमारे पास एक आर्टिकल आता है the fall out of keying in the wrong labour codes. तो देखो यहाँ पर एक बहुत अच्छा आर्टिकल है कि हमारे जो श्रम संहिताएं हैं लेबर कोड्स के अंदर क्या-क्या गलत हो सकता है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर अभी हमने डिस्कस नहीं की हैं लेबर कोड्स में। जैसे कि हमारे बहुत सारे पुराने श्रम संहिता कानून थे, उनमें किन चीज़ों को हमने छोड़ दिया है, किन चीज़ों पर और ध्यान देना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं। तो यहाँ पर एक अच्छा आर्टिकल हम यहाँ पर लिख सकते हैं। It is very good article. तो इसमें से भी काम-काम की चीज़ें निकाल लो। तो यहाँ पर तुम्हें पता पड़ा कि एडिटोरियल में से केवल एक एडिटोरियल आपका वेस्ट निकला, बाकी तीन एडिटोरियल हमारे काम के थे। और इनमें से काम काम की चीज़ों को आपको निकालना है। जैसे कि लेबर कोड्स की बात आ गई तो क्या है, the fall out of keying in the wrong labour codes. तो सिंपल सा एक मतलब निकलता है कि क्या चीज़ें गलत हो सकती है हमारे लेबर कोड के अंदर, किस तरीके से ये हमारे जो नए नियम कानून हैं वो हमारे सामाजिक और आर्थिक स्थिति को बिगाड़ सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें होंगी, क्या-क्या पावर्स होंगी, तो उसके नेगेटिव एस्पेक्ट को देख लेना है। पर देखो जब भी नेगेटिव एस्पेक्ट को देखो तो कभी भी व्यू पॉइंट सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव एस्पेक्ट से मत बनाओ। पॉजिटिव चीज़ें, जब लेबर कोड आपके पुराने टाइम पर आए थे तो उसके क्या-क्या उद्देश्य थे, क्या अच्छी बातें थी, उसको भी माइंड में रखो, इस व्यू पॉइंट को भी माइंड में रखो, तब कहीं जाकर एक सही कंक्लूजन पर तुम पहुंच पाओगे। पर मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, जब करंट अफेयर्स को करने जाते हैं, जब हम न्यूज़पेपर पढ़ने जाते हैं तो हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ या तो इस एडिटोरियल तक ही सीमित रहेंगे, या फिर जब हमने पॉजिटिव चीज़ें पढ़ी तो केवल उस एडिटोरियल तक ही सीमित रहते हैं, और दोनों ही चीज़ें सरासर गलत हैं।
ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर ना तो तुम्हें सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव चीज़ों पर ही फोकस करना है और ना ही तुम्हें सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव चीज़ों पर ही फोकस करना है। माना कि आज एडिटोरियल में कुछ नेगेटिव व्यू पॉइंट्स हो सकते हैं, पर बेसिक पॉजिटिव व्यू पॉइंट्स भी तुम्हें पता होने चाहिए ताकि एक सही कंक्लूजन माइंड में फ्रेम हो, अदरवाइज गड़बड़ होती रहेगी। तो ध्यान रखना इस चीज़ों को फोकस करो, क्योंकि लेबर कोड्स लंबे टाइम तक चलेंगे, मेंस में भी यूजफुल है, जस्ट नोट इट डाउन। फिर आपके बाद में बात आती है हमारे पास में ओपन एड की। देखो जैसे कि ओपन एड में हमारा आर्टिकल है the making of a tinder box, ठीक है। यहाँ पर आपके वही उद्योगों की बात की गई है कि लंबी लंबी शिफ्टें, पेमेंट टाइम पर नहीं देना और वायलेंस होना, इन सभी की वजह से आपके बहुत ही ज़्यादा अनरेस्ट हो चुका है लेबर रूल्स के अंदर, बहुत ज़्यादा आपके लोगों के साथ में बुरा भला किया जा रहा है। उदाहरण दिया गया है कर्नाटका के एक केस का, नसरपुरा में, ठीक है, कर्नाटका के अंदर केस की बात की गई है कोलर गोल्ड माइन की, तो ये केस स्टडी टाइप से है, ठीक है, it is a case study. तो ये आपके एक केस स्टडी की तरह आपसे एथिक्स में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर आपको बस इस तरीके से लिखना है इसके आंसर कि यहाँ पर कौन-कौन से लेबर कोड्स, लेबर रूल्स हमारे लिए सही नहीं थे, किस नियम और किस अधिनियम के तहत थे, आपके एम्प्लॉयज़ का क्या पक्ष है, एम्प्लॉयर का क्या पक्ष है, और फिर उसके बाद में किस तरीके से चीज़ों को हमें सॉल्व करना है और क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं, वो सब इसमें लिखा हुआ है, वो आपको उस तरीके से मेंशन करना है। अगर आप क्या करोगे, या तो कई बच्चे कर, कहते हैं कि इस तरीके के आर्टिकल में पढ़ना क्या है क्या नहीं पढ़ना है वो समझ में ही नहीं आता, पर हमें थोड़ा सा इसे केस स्टडी के फॉर्म में पढ़ने की ज़रूरत होती है। अगर आप केस स्टडी के फॉर्म में इसे पढ़ोगे तो चीज़ें अपने आप आपके रिजॉल्व हो जाएंगी। पर आज तो चलो ये केस स्टडी एक लंबी आ गई है, पर जनरली क्या होता है कि आपके दो तीन आर्टिकल यहाँ पर भी आते हैं तो वो भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, पर सीधे फिर ओपन एड पर चलेगा, ठीक है। तो चलिए ओपन एड में से हमने कुछ काम की चीज़ें निकाल ली, फिर हमें सीधे इकॉनमी वाले पेज पर चलना है, ठीक है। तो बिजनेस वाले पेज पर आ जाओ सीधे, है ना। इससे क्या होगा, हमें ज़्यादा टाइम जिस चीज़ को देना चाहिए वहाँ पर आपके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम सीधे ओपन एड वाले पेज पर आ गए। तो कहाँ गया हमारा ओपन एड वाला, वो सॉरी बिजनेस वाला पेज। तो हम सीधे बिजनेस वाले पेज पर आ गए जहाँ पर आपके डिमांड इन मैन्युफैक्चरिंग रिवाइव्ड। अब देखो सभी को पता है कि सेकंड क्वार्टर के अंदर डिमांड इंक्रीज हो गई है, तो ठीक है छोटे मोटे दो चार डेटा साइड में लिख कर रखने हैं तो लिख लो, पर हर क्वार्टर के अंदर डिमांड इंक्रीज हुई है, मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट अलग आया है, इसके बार बार डेटा आते रहेंगे, तो वो मत लिखो, ठीक है। तो सिर्फ इतना लिख लो क्वार्टर टू के अंदर डिमांड कितनी इंक्रीज हुई और किस कारण से हुई। मुश्किल से चार पांच लाइनों में ये चीज़ें आ जाएंगी। क्या कारण थे, जैसे कि सेविंग थोड़ी बढ़ गई है, ये बढ़ गया है, इंटरेस्ट कवरेज भी आपके आई कोर बढ़ गया है। जैसे कि इस बार भी आपके क्वेश्चन आया था, आपको याद हो तो प्रीलिम्स में इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का, तो वो इसी तरीके के मुद्दों से आया था। तो आई कोर बढ़ने से क्या होता है वो यहाँ पर तुम्हें पता लग जाएगा। तो केवल इसमें चार पांच लाइनें लिख लो कि किन रीजन से डिमांड बढ़ा, तो आई कोर का इम्पैक्ट पता चलेगा। और प्रीलिम्स के अंदर जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो इकोनॉमी में ऐसा नहीं लगेगा अरे आई कोर नई चीज़ आ गई, जैसे कि कई बार इस बार बच्चों को लगा था। तो वो न्यूज़पेपर करोगे तो ही समझ में आएगा, अदरवाइज किसी भी नोट्स में आई कोर का सही रियल क्या इम्पैक्ट पड़ता है वो क्लियर नहीं होगा। फिर देखिए यहाँ पर आपके नेशनल टेक्सटाइल कॉरपोरेशन क्या कर रही है, मिल्स को खोल रही है, यह हमारे लिए ज़्यादा यूजफुल नहीं है। फिर आर्टिकल है आपके loan registration and other steps to save PSB from shock. तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स को कैसे आपके रोका जा सकता है कोई भी दुर्घटना होने से, बैंकरप्ट होने से, तो वो क्या रीज़न है, तो किस तरीके से हम रिकवरी कर रहे हैं और किस तरीके से पब्लिक सेक्टर बैंक्स आपके लोन्स को रिकवर कर रही है, उसके दो या तीन सॉल्यूशंस होंगे, तो उसको ये लिख दो बस, public sector banks recovery from shocks, क्या क्या रीजंस हैं। जैसे कि आपके हमारे क्रेडिट लाइन स्कीम को हम लेकर आए, एमएसएमई को लोन दिया गया, एग्रीकल्चर लोन्स पर बात की गई, तो उन चीज़ों को वापस थोड़ा सा ध्यान रख लो, तो उस तरीके से चीज़ों को आप कर सकते हो। फिर चलिए अगला आर्टिकल वही हमारे यहाँ पर डिश टीवी छोड़ दो, कोई मतलब नहीं। यहाँ पर आपके India must strongly push for UK European Union trade power. तो इंडिया को क्यों, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि इंडिया को यूनाइटेड किंगडम को पुश करना चाहिए ताकि हमारे यूरोपियन देशों से आपके व्यापार समझौते बढ़ें। तो क्यों करना चाहिए, ये करना तो चाहिए पर क्यों करना चाहिए, उसके क्या फायदे नुकसान होंगे, उसे तीन चार लाइनों में लिख दो। मेंस में बहुत काम में आएगा, आईआर में भी काम में आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपके क्वेश्चन हमारा आर्टिकल है Russia backs increase in oil output by OPEC plus. ये कोई काम का नहीं है, ओपेक के ऑयल ऑयल की बातें हैं, बाद में होती रहती है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई हमारे। फिर एक आर्टिकल है हमारे पास में, independent directors not really independent. तो यहाँ पर एक सर्वे ने बताया है कि हमारे कॉरपोरेट गवर्नेंस के एक सर्वे ने बताया है कि जो हमारे देश में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं वो रियली में इंडिपेंडेंट नहीं हैं, वो अपने निर्णय खुद नहीं ले पाते। तो वो सर्वे की बातें हैं, पर ये प्रत्यक्ष रूप से एक सर्वे है, कोई बड़ा इम्पैक्ट आपके ऊपर नहीं डालेगा और कोई ऐसी टर्म नहीं है जो कि एग्जाम में पूछी जाए, तो इसे भी छोड़ सकते हो। ऐसे ही आपके एक पर्टिकुलर कंपनी की बात है यहाँ पर टेलीमेडिसिन के अंदर, तो इसे भी छोड़ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर यहाँ पर एक रिपोर्ट है कि nine in ten employees in India ready to long term work from remote.
दूर से डेल कंपनी के स्टडी ने बताया है कि लोग घर बैठे, आपके 10 में से 9 लोग तैयार हैं घर बैठकर काम करने के लिए, यानी work to home is not is now new norms. तो इन सब चीज़ों पर एक सर्वे है, तो इस सर्वे का एक व्यू पॉइंट अपने माइंड में रखो, पर नोट्स में डालने की इसको भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, सबसे पहले 5 मिनट में मेन हमारा फ्रंट पेज पढ़ोगे, फिर एडिटोरियल, फिर ओपन एड और फिर सीधे बिजनेस पेज। बिजनेस पेज के ख़त्म होते ही आप यहाँ पर हमारे चले जाओगे किस पर, फॉरेन वाले पेज पर, जहाँ पर हमारे फॉरेन आईआर की बात की गई है। तो आईआर में देखो यहाँ पर, यहाँ पर ब्रेग्जिट ट्रेस डी के डेल की बात की गई है, तो इसको एक बार पढ़ लो कि इंडिया से रिलेटेड कुछ चीज़ है क्या, यूरोपियन यूनियन ने क्या क्या कुछ नया किया है ब्रेग्जिट के बाद में, तो वो एक बार पढ़ लो। काम का इंडिया से रिलेटेड कुछ मिले तो बात करो, वरना छोड़ दो, है ना। ये वाली एक आपके आर्टिकल है, रशिया ने क्रिमिनल केस ओपन किया है, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, लीव इट। यहाँ पर आपके हमारे नेपाल के प्राइम मिनिस्टर ने जो इंडिया और नेपाल के बीच में जो इशू हुए थे उसमें क्या एक्सप्लेनेशन दिया है ये आपको पता होना चाहिए। हाँ, कुछ काम का लगे तो बात करो। तो क्या एक्सप्लेनेशन है आपके पार्लियामेंट को डिसॉल्व करने से संबंधित, क्योंकि नेपाल में कुछ भी होता है तो उस पर इंडिया का इम्पैक्ट पड़ेगा, तो ये ज़रूर पढ़ो, काम का मिले तो कुछ यहाँ पर लिख लो, ठीक है। यहाँ पर इजरायली ब्लास्ट और इन सब के बारे में पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और आपके यहाँ पर ब्लैक मैन वाली बात का भी कोई मतलब नहीं है। तो बस ये 2 या 3 न्यूज़ होती है फॉरेन के अंदर, ज़्यादा नहीं होती, जो कि हमें याद रखना होगा। तो ये चीज़ें आपको इस तरीके से करनी है। जब तुम्हारा फॉरेन वाला पेज भी खत्म हो जाए, फिर पेज नंबर सेकंड पर वापस आओ, फिर पेज नंबर सेकंड पर वापस आओ और अब देखो कि कोई न्यूज़ हमारे इनमें काम की तो नहीं है, क्योंकि तुम्हें तुम्हारे पास सिर्फ 1.5 घंटा है, तो पहले उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करो जो कि ज़्यादा वैल्यूएबल हैं। जब वो चीज़ें आपके ख़त्म हो जाएं जो कि ज़्यादा वैल्यूएबल हैं, जैसे कि एडिटोरियल, ओपन एड और आपके इकोनॉमिक्स वाला पेज, फॉरेन वाला पेज, फिर कहीं जाकर आपके छोटी मोटी खबरों पर जाओ। अगर नहीं जाओगे तो प्रॉब्लम होगा। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, पहले बड़ी चीज़ों को 1.5 घंटे में कवर करो, फिर टाइम बचे तो आगे बढ़ो, वरना मत बढ़ो। और मैं आपको समझा चुका हूँ जस्ट फॉर एग्जांपल किस न्यूज़ को क्यों देखा जाता है, किस लिए देखा जाता है। मैक्सिमम वो न्यूज़ देखो और याद रखो जिसका इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म का हो, ये नहीं कि चटकारी भरी छोटी मोटी खबरों पर टाइम वेस्ट करते रहो, है ना। लॉन्ग टर्म ऐसी खबरें जो कि तुम्हारे देश पर प्रभाव डालेंगी, तुम्हारी नीतियों पर प्रभाव डालेंगी और किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन के व्यू पॉइंट पर प्रभाव डालेंगी, तो उन पर ही फोकस रखिएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
तो देखिए अब यहाँ पर ऑनलाइन आप नोट्स कैसे बना सकते हो। वैसे आप कॉपी में बनाते हो तो अच्छी बात है, पर थोड़ा सा टेक्नो फ्रेंडली हो जाओ। एवरनोट या फिर डॉक्स फाइल के अंदर या फिर सिंपल आपके कोई भी एम एस वर्ड में आप कॉपी पेस्ट करके भी नोट्स बना सकते हो, वो आपकी चॉइस है। पर देखो अगर ऑनलाइन नोट्स बनाते हो, जैसे कि जीएस पेपर थर्ड के ये मेरे नोट्स हैं जो कि जीएस पेपर थर्ड के मैंने अपने एवरनोट के अंदर बना रखे हैं। तो इनमें जैसे कि जो भी जीएस पेपर थर्ड मेंस वाले बच्चों के लिए नोट्स थे, तो जो भी मेंस वाले बच्चे हैं उन्हें ये नोट्स मिले हैं आपके। तो देखो जीएस पेपर थर्ड के, अरे भाई हाँ, जीएस पेपर थर्ड के ये नोट्स हमें यहाँ पर अवेलेबल करवाए गए। तो इसमें आप देख सकते हो कि आपके सारी चीज़ें अवेलेबल हैं कि किस तरीके से आपके डिफेंस वाला पार्ट अलग हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट का अलग, इकोनॉमी का अलग, एनर्जी का अलग। तो इससे क्या होता है, आपके सीधे सीधे टू द पॉइंट, कभी भी कोई भी नई न्यूज़ आएगी मैं सीधे सर्च करूंगा कि हाँ जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल के बारे में नया टॉपिक आया है न्यूज़ में, तो सीधे सर्च किया, फाइंड में मिल गया और सीधे वहाँ पर अटैच कर दिया। अब क्या करते हो तुम कॉपी में कितना भी बना लो, तो उससे क्या होता है कि एग्जैक्ट कहाँ पर तुम्हें कौन से पॉइंट को ऐड करना है वो मुश्किल होती है। और पता चलता है कि किसी भी टॉपिक का पैर यहाँ पर है, हाथ कहीं और है, सिर कहीं और है, माथा कहीं और है, तो फिर उससे चीज़ें कभी इकट्ठी नहीं हो पाती और कभी भी कॉन्सेप्ट नहीं बन पाता। हर जगह तुम छोटी छोटी चीज़ों को रट लेते हो और वो ही मेंस में फेल होने का कारण बनती है। तो इसीलिए ऑनलाइन नोट्स बनाओ, टॉपिक वाइज बनाओ, सीधे ऐड करना है सर्च करो, जो भी टॉपिक सर्च करोगे फटाक से आएगा वो, वहीं पर ऐड कर दो, दैट्स इट. तो वो एक सही तरीका होता है, ठीक है। और क्या करोगे तो देखिए यहाँ पर पार्ट्स ऑफ नोट्स के अंदर पॉइंट वाइज नोट्स बनाओ। लंबी कथा कहानियाँ लिखने का कोई मतलब नहीं है। जितनी लंबी कथा कहानियाँ तुम लिखोगे उतना अपना भी टाइम वेस्ट करोगे और अपना अटेम्प्ट वेस्ट करोगे। सीधे to the point, syllabus to syllabus, point to point बात करो, नो वर्बोसिटी, कोई फालतू की बात नहीं। और देखो पॉइंट वाइज नोट्स हो पर डिस्क्रिप्टिव हो। डिस्क्रिप्टिव का मतलब ये नहीं होता कि सर पॉइंट वाइज भी बोल रहे हो डिस्क्रिप्टिव भी बोल रहे हो, इसका क्या मतलब है? तो बेटा पॉइंट वाइज और डिस्क्रिप्टिव का मतलब ये है कि नोट्स तुम्हारे पॉइंट वाइज हो पर उस टॉपिक से रिलेटेड सभी मुद्दे हों, उस टॉपिक में पता हो कि टॉपिक क्या है, टॉपिक का क्या मतलब है मेरे लिए, टॉपिक का क्या प्रभाव पड़ेगा, टॉपिक के लाभ हानि क्या है, मतलब एक एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो सभी पहलू ज़रूर हों। तो बहुआयामी रूप से वो टॉपिक कवर होना चाहिए, परंतु पॉइंट फॉर्मेट में हो, फालतू की लाइनें ना हो। और हो सके तो आपके ब्लैंक पेजेस यूज़ करो, रिंग फाइल यूज़ करो, नहीं तो सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर है एवरनोट। एवरनोट को यूज़ कर कर तुम अपनी सारी सिस्टम को ढंग से मैनेज कर सकते हो। वैसे अभी मार्केट में और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, वो भी ये सारे काम आपके कर सकते हैं।
तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि मैंने अपने पहले एक और इस पे आपके Strategy वीडियो में बताया था कि जब आपके एनसीईआरटी और बेसिक्स कवर होंगे तभी आपके करंट अफेयर्स इफेक्टिव हो पाएंगे। फिर इकोनॉमिक सर्वे, बजट रिपोर्ट, इनसे से एनरिच करोगे, फिर मॉक टेस्ट दोगे और फिर जो कमियां निकलेंगी उनका रिवीजन करोगे और फिर वापस इसको करते रहोगे। जब ये रिवीजन आपका होता रहेगा तब कहीं जाकर तुम ये जो लक्ष्य है तुम्हारा ias, ये लक्ष्य तुम तभी पा सकोगे। तो ये लक्ष्य तुम्हारा केंद्र में पड़ा हुआ है और ये लक्ष्य तुम्हें केवल तब मिलेगा जब इस पूरे चरणों में तुम बार-बार घूमोगे, बार-बार रिवीजन करोगे। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो I think आप सभी को पता लग गया होगा कि एग्जैक्टली हमें क्या करना है, कैसे करना है, क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और देखो, डरो मत, अनअकैडमी ने तुम्हें मौका दिया है कि ऑल इंडिया लेवल पर तुम अपनी फ्री टेस्ट दे सकते हो, अपने आप को चेक कर सकते हो कि कौन कितना पानी में है। तो सिर्फ 45 मिनट में 60 क्वेश्चनों के आंसर दो और इस सभी को SSLIVE रेफरल कोड के साथ में ज्वाइन कर लो। ठीक है, यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट है ये टेस्ट, कोई पैसा नहीं है, तो इसे ज्वाइन करो और फिर अनअकैडमी पर अपनी रैंक देखो और एक्साइटेड प्राइस भी दे सकते हो अगर टॉप 150 में आए तो। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, मेरा नया बैच आपके 28 दिसंबर से नया बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें मैं आपको 5 जनवरी से आपके इंडियन इकॉनमी लेकर आ रहा हूं, जो कि मोस्ट अवेटेड और most comprehensive batch of the year होगा। तो just don't waste time, join it with SSLIVE referral code. तो SSLIVE रेफरल कोड के साथ आप उसे ज्वाइन कर सकते हो। तो thank you to all of you guys, thank you for everyone. और प्लीज़ अब ध्यान रखिएगा कि कैसे करंट अफेयर कवर करने हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स को कवर करना है, नहीं करना है, वो आपको मैं बीच-बीच में और बताऊंगा। और 2 जनवरी से मेरा द हिंदू का सेशन इसी चैनल पर हमारे let's crack UPSC CSE Hindi पर आने वाला है। तो हम आपको सुनील सर के साथ-साथ कुछ और व्यू पॉइंट बताएंगे जिससे आपके करंट अफेयर और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके। तो ध्यान रखिएगा, don't miss that so show. तो डेली आपके आएगा वो द हिंदू का, जिसमें हम बहुत कम समय में एनालिटिकल अप्रोच और किस तरीके से इंटरलिंकेज होता है पिछले साल के पेपरों का वो भी जानेंगे। और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण तरीका होगा साइंटिफिक अप्रोच और एनालिटिकल अप्रोच, जिससे आपके द हिंदू करवाया जाएगा। तो रटना भूल जाओ, समझना चालू करो। इवन आप चाह कर भी रटना रट नहीं पाओगे, इस तरीके से बताया जाएगा कि आपको सभी चीज़ें क्लास में ही याद हो जाएंगी। तो 2 अप्रैल से सुबह 8 बजे उस सेशन को बिल्कुल देखिए और SSLIVE रेफरल कोड के साथ अनअकैडमी को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you to all of you guys, happy learning to all of you.